नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागे था आपका टेक्निक ज्यान चैनल में और आज हम बात करने वाले हैं बेस्ट जो Android LED TV आ रहे हैं 4K वाले उनकी तो उसमें जो 5 से हैं वो लिस्ट किये हैं मैंने मिलब अलगी चूज करके रखे हैं उन सब की बात आज हम करने वाले ह हैं तो यह 5 जो LED TV हैं कौन-कौन से हैं यह जानने के लिए आपको जो है वीडियो को पूरा देखना है अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो निए चलाल बटन है सब्सक्राइब का उसे दवागर चैनल हो सब्सक्राइब कर लें और सामने एक बेल आइकन है अब आप सबसे पहले देख पाएं तो आए शुरू करते हैं तो दोस्तों जैसा कि हम बात कर रहे हैं 4K LED TV की काफी सारे लोग हैं जो की TV खरीजना चाहते हैं लेकि कई बात में के साथ ऐसा होता कि वह पैसे कर देते हैं वह कोई बड़ी बात नहीं है लेकिन जो रिषानी आती है मतलब उनके जो फेवरेट प्रोग्राम्स हैं कुछ एप्स हैं या फिर उसकी साइज है या फिर इसकी क्वाल्टी है काफी सारे इसमें प्रोब्लम हो जाती है कुछ ना कुछ तो सब को चाहिए होता है एक परफेक्ट टेलिविजिन जिसके अंदर सब कु हैं यूट्यूब आप उसके अंदर देख लें या फिर कोई और जो वेव पेज हैं वो भी जैसे गूगल के अंदर कुछ सर्च कर सकें आप अपनी इमेल चेक कर सकें काफी सारी फैसलिटी जो है के साथ आप चाहते हैं तो उसी की सिलसले में जो है ये वीडियो में लेका ह है उसके अंदर तो मैंने पांस तीवी चूच किया है जो कि काशी है क्वाल्टी के अंदर जोनी के बात कर रहे हैं तो सबसे पहले मैंने यहां पर रखा है सोनी का जेट 9D जो 4K TV है जिसकी साइज है 15 इंच है 15 इंच वैसे तो काफी बड़ा साइज है लेकिन इतने साइज का टिवी और जो एंड्रोइड टिवी है इतने साइज का होना ही चाहिए उसे के साथ जो सुनी बैक लाइट मास्ट ड्राइब टेखनोलोजी जो इसके अंदर यूज की गी है जो कि दूसरी कंपनियों के पास नहीं है और सबसे अच्छी बात है यह काफी बार जो है इनाम जीत शुका है quality के उपर उसमें जो Android है वो काफी तेज है मतलब जितने भी दूसरे Android है वो इस टीवी के मुकाबले काफी धीमे है मतलब सब से तेज Android जो ही सी में चल रहा है फिलाल इसकी स्पीड और इसकी प्रोसेशिंग स्पीड है वो काफी तेज है इसमें जो मोड़ से की और वो है LG का तो वो है LG का सिगनेचर OLD 4K Android टिवी जिसकी साइज भी 50 पसास अलग अलग साइज में कुछ मिल जाते हैं आपको यह और इसमें भी काफी अच्छी क्वार्टी है लेकिन सभी के अंदर जो अपना अपना एक उनिक कंटेंट होता इसमें भी एक उनिक कंटेंट है इंडिया के अंदर सिरफ यही एक ऐसा टेलीजन air отв cds if लो है वह सपोर्ट करता है इंडिया के अंदर काफी सारी और वी स्कार करता है कि अनदर आपको पिश में यह है लेकिन अगर पैसे आप नहीं देखते हैं तो यह तीवी आप ले सकते हैं तो इसके अंदर भी काफी अच्छे-चे फीचर आपको यहां पर मिल जाते हैं और इसकी जो डिजाइन है लुकिंग है वो भी काफी जो अट्रेक्टिव आपको मिल जाएगी और चलते हैं अलग से स्थीकर के लिए कुछ लगाना इसमें होगा आपको इसके क्वालिटि मिल जाएगी पीशrel फार से • और यह उच्छी बात है कि जो इसके अच्छी क्वालिटि की जो एस त्र वीडियो है वह आपसे इसके अंदर देख सकते हैं तो इसमें काफी सारी अलग-लग क्onne और पिक्सल्स जो है इसके सबसे बेस्ट है इसकी जो टेकनोलोजी है वो काफी अडवांस तरीके से मतलब कैसे बनाएगी यह तो पता नहीं है लेकिन आपको देखते लगेगा कि मतलब सबसे बढ़िया ट्वी यही है तो इसके अंदर यह क्वालिटी है सिरफ इंबिल्ट स् साथ आपको यह मिल जाता है और इसकी जो दिखने की स्टाइल हो भी काफी दो है दूसरे टीलिजन से अलग है और यह फुल एंडुड टीवी आपको यहां पर मिल जाएगा लेकिन इसमें एक प्रोब्लम है इसका जो एंडुड है वो कभी-कभी जो है स्लो हो जाता है है हो 4K HDR TV इसे का जाता है और इसके अंदर जो है फुल HDR Technology का यहां पर यूज किया गया है तो कि फुल HDR Technology है और इसकी जो स्क्रीन साइज है वह 15 इंच आपको मिल जाएगी और इससे बड़ा चाहिए तो इससे बड़ा भी यहां पर आपको मिल जाता है और इसके साथ जो इसमें OS है वो Samsung की तरप से आने वाला है Tizen OS उसके अंदर आपको मिल जाएगा जो कि एक एक बेटर हैंडुड टिवी आपके सामने निकल के आता है उसे के साथ थे इसके अंदर वे बहुत OS जो है जिसके अंदर आप इसके अंदर आपको लेना है तो बस मैंने यह लिश्ट किया है और इसके नाम आपको मैंने बता दिये है फुल स्प्रेसिफिकेशन के लिए आप जो है इनकी वेबसाइट के उपर या पि गूगल के उपर सर्च करके आप इन्हें देख सकते हैं जो की लिश्टेड हैं आपको काफी बार समझ में नहीं आता कि कौन सा टेलिवीजन देखा जाए कौन सा टेलिवीजन सर्च किया ज आपको लाइक से बढ़कर यहां पर आपको मिल जाते हैं तो दोस्तों आपको यह पसंद आया होगा और अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सबसे पहले देखता है और वीडियो को लाइक शेयर करना जो है बिल्कुल भी नहीं भूले अगर आपका को सव आपते हैं तब तक के लिए चैनल और बंदेवात्रम